नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं ASV SUPPORT. दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने चैनल का logo kaise banaye अपने mobile से HD quality में। तो चलिए स्क्रीन पे आपको दिखाते हैं। उससे पहले कि अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को प्रेस करें ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए। दोस्तों सबसे पहले आपको क्रोम से PNG logo background download कर लेना है। फिलहाल मैं डाउनलोड करके रखा हूं। तो चलिए फाइल मैनेजर पे क्लिक करते हैं। उसके बाद आते हैं, उसके बाद यहाँ से हम क्लिक करेंगे इस पर और यहाँ से हम सेंड करके पिक्सआर्ट पे चले आएंगे और यहाँ से आपको टेक्स्ट पे क्लिक करना है। टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और लिखेंगे, कोई भी अपने चैनल का नाम लिख सकते हैं। फिलहाल मैं लिखूंगा यहाँ से ASV SUPPORT. तो सबसे पहले इसको हम कैपिटल लेटर में लिखेंगे ASV SUPPORT, ASV SUPPORT, इस पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ से फॉन्ट चूज कर लेना है, आर्ची ब्लैक मैं इसको सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद कलर पे आना है। उसके बाद आपको कलर जो भी इच्छा हो आप ले सकते हैं। फिलहाल मैं इसमें ब्लैक लूँगा। उसके बाद इसको इसके अकॉर्डिंग फिक्स कर देना है। यहाँ देखिए इसके अकॉर्डिंग बीच में ही सेट करना है, इसको बीच में ही रखना है। उसके बाद आपको इस पे टेक्स्ट देना है। टेक्स्ट में आप यहाँ से रेड दे सकते हैं। यहाँ से आप रेड कलर चूज करके सेलेक्ट कर लीजिए। और अमाउंट यहाँ से आप 20 ही रखना है, आपको 20 रखिएगा, परफेक्ट रहेगा, 20 ही रखिए। उसके बाद आपको आना है शैडो पे। शैडो पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ब्लर 50 रखेंगे, ऑपेसिटी 70 रखेंगे। उसके बाद आपको कलर पे आना है। कलर पे आने के बाद यहाँ से आपको कलर सेलेक्ट करना है। यहाँ से आप कोई भी कलर ले सकते हैं। 15 रखेंगे तो यहाँ से स्पष्ट दिखेगा। यहाँ से आपका logo जो है ब्राइट भी दिखेगा और स्पष्ट वर्ड में दिखेगा। तो इस तरह से आपको रखना है। उसके बाद यहाँ से आपको एरो के निशान पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आना है आपको इसको सेव करने के लिए, गैलरी में इसको सेव करने के लिए आना है आपको ड्रॉ पे। ड्रॉ पे क्लिक करेंगे।
फिर यहाँ से ड्रॉ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सेव इमेज पे ओके करके यहाँ से सेव कर लेंगे। दोस्तों यहाँ से सेव करने से आपका क्वालिटी बेहतर दिखेगा। यहाँ से क्वालिटी आपको थोड़ा हाई होगा, लेकिन इसका क्वालिटी बेहतर दिखेगा आपको, HD quality में दिखेगा आपको। तो यहाँ से हम सेव इमेज पे क्लिक कर लेंगे तो यहाँ से ये सेव हो गया, गैलरी में सेव हो गया। अब मैं आके इसको दिखाता हूँ फाइल में, फाइल में आता हूँ और दिखाता हूँ कि यहाँ पे आ गया है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे logo बन के तैयार है, यहाँ पे फाइल में आ गया। तो दोस्तों इस तरह से logo बनाते हैं।